राम राम बेबे सारी बान बेटिया नहीं बेबे जड़े के सूँट लेका आई हूँ देखियो ज्यान करकर पर्टी में भी पर अनके हैं और गरावी पर लियो बेबे असा दिम पर यो अपनी छोरियां दो रवेजियो अपनी डबन्यान बताईयो और बेबडिया सूट ले जड़े के अर्म बेबे दूसरे नवी देखाऊंगी देखियो जानते तो आज आप सभी के लिए सर्दयों के सूटों की नई नई वराइटी आच चुकी है सबसे पहले आते हैं कुल्लू ब्रैंड का सूट और इजिनल कुल्लू के ये वाले सूट होने वाले हैं और जिन लिडीज को सूटों में रूवे की प्रॉब्लम होती है न ये उनके लिए धमाका है इन सूटों में रूवे में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है पूरे मतलब चाहिए कितने ही दिन पहनी हो इस सूटे में रूवे नहीं होते हैं सबसे पहले आता है ये अगला बड़त दिय गया है सूट पे जिस पे नीचे हैवी बॉर्डर दिया गया है यह इसके दामन पे काम किया गया है और सूट पे अलग-अलग स्लिफ बनाएं गया हूँ एकदम डॉलो कलर का सुट दिया गया है जिस पर ऑर राड़ागे कोने साथ काम किया गया है क्योंकि ये पूरे निया टेच्टारे इसहुनी सलवार का कपड़ा बाज्जू का कपड़ा भी और सूट भी तो लंबाई चोड़ाई का कोई इशू नहीं होगा ये पूरा लंबा है पूरा चोड़ा है लंबाई और चोड़ाई का कोई इशू नहीं होने वाला है ये सूट का अगला पड़त है जिस पर पूरे पे फूल बनाए गए है और नी कि बाजू का बोड़र है जब बाजू पे लगाना हो तो यह दिर इसकी परriters चलवार की बात करें यह साथ ही पूरा न्लमाद कम आगए है उसके साथ सल्वार का कप्रदा धिया गया गया है चो पोंचों के लिए अलग से बोड़र दिया गया था आगे के पड़त पे वैसा ही सेम दिया गया है पिछले मतलब सल्वार के पोंचों के लिए भी चाहे आप इसकी सल्वार बनाओ प्लाजो बनाओ या प्लाजो पैंट बनाओ अब बात कर इसके शोल की तो इसका पूरा लंबा चोड़ा शोल दिया है भारी ही है सर्दी तो लगने निवाली ये इसका शोल होने वाला जिसके दोनों साइड ये वाला बोडर दिया गया है जो सेम इसके दामन पे दिया गया था पूरे सूट पे ये वाला बोडर दिया गया है दोनों साइट दिया गया ये नीकी एक साइट दिया गया ये इसके दोनों साइट इसका बोडर दिया गया है अब इसके कुछ कलर्स और है तो ये था बिलकुल डार्क येलो कलर बिल्कुल गाट ढापीडा सूट दूसरे ये तामबे कलर का है तामबे कलर का ये वाला सूट होने वाला है उसके बाद है मरून कलर का सूट मरून कलर का तीसरा सूट है उसके बाद है बेबी पिंकी या फिर बिल्कुल लाइट पिंक कलर का सूट उसके बाद है लेवेंडर कलर का सूट है और ये है चोथा प्याजी कलर का सूट है और ये प्याजी कलर का सूट है और ये पेस्टल ग्रीन कलर का सूट है तो ये इसके साथ रंग दिये गए है कुलू ब्रेंड के साथो सूट दिये गए है साथो पे सेम पैटरन दिया गया है दामन सेम दिया गया है वी और बीच में flowers बनाए गया दामन पर थोड़ा थोड़ा different sign का जैसे इस पर थोड़ा different pattern है इस पर थोड़ा different है और उन पर अलग अलग है पर बाकी कपड़ा सेम है डिजाइन थोड़ा डिफरेंट है पर पैटरन बिल्कुल सेम है कुलू ब्रेंट के वाले सूट होने वाले अब इनके प्राइस की बात करें तो एकदम रीजनीबल प्राइस दिया गया 790 रुपे में वो भी फ्री शिपिंग के साथ पूरा हैवी सूट दिया गया है वैलवेट में ये वाला सूट होने वाला जिस पर पूरे पे अम्ब्रोइडरी करी गई है डार्क ग्रीन कलर का ये वाला सूट होने वाला है जिस पर जरी का काम किया गया है बीच बीच में छोट छटे flowers बनाए गए है ये side में lines दी गई है दोनो side जिनके बीच में गाजरी और थोड़ा हड़का green कलिल के साथ वर्क किया गया flowers बनाए गए है उपर गड़े पे पूरा heavy work किया गया है flowers बनाए गए जरी का वर्क किया गया ये वाला बिल्कुल नहीं, जुबता एक दम soft fabric और soft suit होने वाला है, एक दूसरी बात ये अलोग का suit होता है, अलोग company कारेक और बात, जो ये होता है ना कि जो value होती है वो 9000 में सबसे ज़्यादा अच्छी पाई जाती है, तो ये वही वाली है, ये देखो ये रॉल्टा हो र होती है वो होती है, जो 9000 की होती है, तो ये वही वाली वैल्वेट दी गई है, पूरा heavy suit दिया गए, दम party wear suit है, और अब इसके बाज्यो की बात करें ना, तो इसकी बाज्यो पे भी border दिया गया, ये इसकी बाज्यो पे वर्क किया गया, जो जरी में ही है और sequence में है, ये इ इसकी सलवार की बात करें ना, तो इसकी proper 3 मेटर की velvet में ही सलवार का कपड़ा दिया गया है, bottom का कपड़ा दिया गया है, और उसके बाद इसकी पोचो के लिए भी अलग से इसका bottom दिया गया है, ये इसकी पोचो पे बनाने के लिए design दिया गया है, जो जरी के धागे के यह है इसका दुपट्टा एक मैंने देखा है कि सूट तो वैलवेट का हो गया पर दुपट्टा शिफोन का या फिर प्योर का होता है पर यह वैलवेट में ही दुपट्टा दिया गया जो पूरा हैवी है दुपट्टे के चारो साइड वर्क दिया गया है यह जरी का वर्क चारो साइड बोर्डर बनाया गया है बीच बीच में फ्लावर्स बनाएगे जो अलग ही शो दे रहे एकदम पूरे सूट पे पूरी खिलावट है और पूरी शो दे रहे एकदम पार्टी विर लुक देने वाला सूट है चाहे इस क्या प्लाजो बनाओ चाहे पैंट बनाओ बहुत अच्छा पार्टी विर सूट है पर एकदम अच्छा लुक देने वाले चाहे आपको कई देना है शादी में तो यह उसके लिए भी बैस्ट है यह प्रॉपर लुक होने वाला है सूट का बहुत प्यारा सूट है यह देखो इसका प्रीमियम वैलवेट दिया गया है तो यह आज का तीसरा सूट जो शायद आखरी भी है आज के लिए तो यह है डार्क ग्रीन कलर का सूट है सर्दियों का ही है यह वाला सूट भी इसकी क्वैलिटी भी बहुत अच्छी है सूट पर ना हैंड एम्ब्रोइडरी है एम्ब्रोइडरी नहीं है धागे का वर्क है जरी का धागे का भी यूज करा गया है पुरा हैवी गड़ा बनाया गया है उसके बाद दामन की बात करे तो दामन पे भी हैवी वर्क किया गया है सेम धागे के साथ इस पे भी वर्क किया गया है लंबाई जोड़ाई का कोई इशू नहीं होने वाला है शायद नॉर्मल उसे तो जादा ही है कुछ न कुछ तो कोई इशू नहीं होगा उसके बात कर इसके बाजू की तो इसकी बाजू के लिए भी अलग से दिया गया है ये इसकी बाजू पे दिया गया है ये वाला इसकी बाजू पे दिया गया है जो उस साइड वाला है वो तो है बाजू के जो इधर वाला जिस पे flowers बनाए गए हैं वो border के लिए है पिछले पड़त का जो border होगा पिछले पड़त का जो दमन होगा जोड़ी होगी वो उस पे लगेगा और जो बीच में cut है वो cut के लिए ही है असल में तो जो suit के साथ attached है न वो तो है पिछले पड़त के लिए जो की प बाजू के कपड़े के लिए बात करें इसके सलवार के पौंचों के लिए अलग से सेम बोडर दिया गया है सेम अटेश्ड इसकी सलवार का कपड़ा होने वाला तीन मिटर इसकी सलवार का कपड़ा दिया गया है अब बात करें इसके शोल की तो इसका बहुत प्यारा शोल यह इसका शूल होने वाला है जो सूट के साथ ही Attached है मतलब Attached निया पर Macing है जैसा सूट से काम किया गए जिन दागों के साथ उनहीं दागों के साथ स्टोल पर भी काम के स्टोल निया शूल ही है पूरा लंबा सूटों का प्राइस है 1100 रुपे फ्री शिपिंग के साथ 1100 रुपे में यह सूट आपके घर तक मिल रहे है इसके कुछ कलर और भी है सबसे पहले था यह डार्क ग्रीन कलर का सूट उसके बाद आता है डार्क येलो कलर का सूट मस्टरड कलर से थोड़ा डार्क है यह हल्दी कलर का ये वाला सूट होने वाला है जिस सेम वरक किया गया है सेम सब कुछ सेम पैटरन है उसके बाद है यह गाजरी कलर का सूट और ग्रे कलर का सूट है उसके बाद है औरेंज कलर का सूट है ग्रे कलर का सूट है औरेंज कलर का सूट है मस्टार्ड कलर का सूट है और गाजरी कलर का सूट है अब बात करें एक और चीज ना कि जैसे डार्क ग्रीन कलर का जो सूट था उसका मैचिंग शॉल था जो पूरा हैवी था उसी के साथ जो येलो कलर का भी कोश्याड़ है ना उसकते कलें घाज्री कला का सूट यह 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 17 पर इसका भी आ गया है गंटले पर डिजाइन दिया गया गया क्ष़ले पर बाज़ों परर बज्मी सहाय है उसके बाद आप धिल्यमी डिनिया है टो तो ये इन दोनों का थोड़ा डिफरेंट ताबर वाक्षी सब कुछ सेम है इनका प्राइस मैंने आपको बता गया है 1100 पे इनका प्राइस होने वाला है जल्दी से जल्दी ओडर करें आप मिलते हैं अगली वीडियो में